रायबरेली में आज मुख्यमंत्री पहुँचे और जो अठारह की क्रांति के जनक रहे राणा बेनी माधव, उनकी जो प्रतिमा है उस पर उन्होंने माल्यार्पण किया, पुष्प अर्पित किए और जो कार्यक्रम हुआ उसमें उन्होंने साफ तौर पर कहा कि जो अवध की अगर हम क्रांतिकारियों की बात करें तो उसमें राणा बेनी माधव आते हैं। रायबरेली कांग्रेस का गढ़ है, 2019 में भी सोनिया गांधी जीती, लेकिन राणा बेनी माधव को वो सम्मान नहीं मिला। बात करेंगे हमारे साथ उत्तर प्रदेश सरकार में राज्य मंत्री दिनेश प्रताप सिंह जी। दिनेश जी, आपने जो बात मंच से कही, जो सांसद बना यहाँ से वो प्रधानमंत्री भी बने, बहुत सारे लोग यहाँ से सांसद बने, प्रधानमंत्री बने, लेकिन कभी किसी ने उचित सम्मान दिया नहीं।
देखिए, मैंने अपने रायबरेली की राणा बेनी माधव स्मारक समिति के माननीय अध्यक्षों और सदस्यों के मनोबल को बढ़ाने की बात मैंने कही थी कि जो काम कोई नहीं कर पाया उसको हमारे रायबरेली के राणा बेनी माधव स्मारक समिति ने किया, जो इस कार्यक्रम की आयोजक थी। जैसे बहुत बड़े बड़े लोगों ने यहाँ काम किया है, बहुत बड़े बड़े लोग प्रधानमंत्री तक पहुँचे हैं, लेकिन उन्होंने कभी महापुरुषों के नाम को इतने ऊंचाइयों तक नहीं पहुँचा पाए जितनी ऊंचाई तक राणा बेनी माधव स्मारक समिति ने पहुँचाया। तो मेरा विषय जो उसका था, जो मैंने वो विषय लिया है, वो विषय केवल राणा बेनी माधव स्मारक समिति के लोगों का थैंक्स कहना था हमको कि आप लोगों ने इतना बड़ा काम किया है कि जो कोई नहीं कर पाया। विषय मेरा उससे ताल्लुक था।
नहीं, लेकिन कहीं ना कहीं निशाने पर तो कांग्रेस ही है।
अब राजनीतिक आदमी हूं तो आप समझ सकते हैं कि मैंने राजनीतिक आदमी हूं, राजनीतिक बात भी की होगी।
और बीजेपी का लक्ष्य भी 80 में 80 है 2024 के लिए, तो रायबरेली छूट ना जाए।
इसमें कोई डाउट नहीं है। देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी जिस रूप में काम कर रहे हैं, जिस तरह से काम कर रहे हैं, निसंदेह उत्तर प्रदेश से 80 में से 80 लोकसभा सीटें अगली 2024 में भाजपा जीतेगी।
रायबरेली की जिम्मेदारी आपकी है।
मैं ये कह सकता हूं कि रायबरेली में आज जो दिखाई पड़ा आपको स्वयं परिवर्तन दिखाई देता होगा कि कोई दल ऐसा नहीं था जिस दल के लोग यहां बैठ करके और आदरणीय योगी जी का स्वागत न किए हों। ये स्वयं में अपने आप परिलक्षित होता है कि आने वाला समय भारतीय जनता पार्टी के लिए बेहतर होगा।
तो ये आपने सुना क्या कहना है, राज्य मंत्री स्वतंत्र दिनेश प्रताप सिंह साफ तौर पर कह रहे हैं कि जो सम्मान राणा बेनी माधव को कभी कांग्रेस के समय में नहीं मिला, कांग्रेस के तमाम लोग यहाँ सांसद हुए, प्रधानमंत्री हुए, लेकिन वो सम्मान नहीं मिला, पर बीजेपी वो सम्मान देने का काम कर रही है और कहीं ना कहीं 2024 के लिए जो बीजेपी ने लक्ष्य रखा है उस पर भी वो साफ तौर पर कह रहे हैं कि आने वाले 2024 के लोकसभा चुनाव में रायबरेली में बीजेपी के ही खाते में आएगी। कैमरा से हरिओम के साथ अनुभव शुक्ला, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।